E Shram Card अगर आपके पास है तो यहाँ पर आप इजीली ration card भी बना सकते हैं। यहाँ पर E Shram Card की जो वेबसाइट है, यहाँ पर ration card के लिए भी जो बेनिफिट लिस्ट है वो जारी कर दिया गया है। एंड आज इसी के बारे में आपको कंप्लीट डिटेल्स बताने वाला हूँ। एंड यहाँ पर आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप ई श्रम के कार्ड की मदद से अपने ration card को अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर हमने अपना जो E Shram Card की जो पोर्टल है, यहाँ पर लॉगिन आपको इस तरीके से हो जाना है। इसके लिए बस सिंपली आपने को किसी भी मोबाइल ब्राउजर या फिर कंप्यूटर में आकर बस आपको e Shram dot G O V dot in यहाँ पर आपको टाइप करना होगा। एंड आप डायरेक्ट ई श्रम की जो ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर आप आ जाने वाले हो। एंड यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं। Then आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा, जो आपको स्कीम का ऑप्शन यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको मार्क करके दिखा देना चाहता हूँ, ये देख पा रहे हो यहाँ पर स्कीम का जो ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलता है, सोशल सिक्योरिटी वेलफेयर स्कीम और एक है एम्प्लॉयमेंट स्कीम, ठीक है। तो फर्स्ट वाले जो स्कीम है सोशल सिक्योरिटी वेलफेयर स्कीम, इसमें आप जैसे ही यहाँ पर क्लिक करते हो यहाँ पर बेनिफिट लिस्ट आ जाता है, ठीक है। और मैं यहाँ पर बता देना चाहूँ, अगर कंप्यूटर में यूज़ करें तो डायरेक्ट खुल जाता है, मोबाइल में अगर आप यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपको ये जो आइकॉन दिखाई दे रहा है, जैसे कि यहाँ पर मैं आपको मार्क करके दिखा देना चाहता हूँ, ये देख पा रहे हो यहाँ पर कुछ इस तरीके के जो एक आइकॉन मिलता है, इसमें आपको बस टैप करना है। Then आपका जो यहाँ पर बेनिफिट लिस्ट है वो यहाँ पर ओपन हो जाता है, ये कट कर देना है। यहाँ पर आप देख सकते हो सोशल सिक्योरिटी वेलफेयर स्कीम की जो भी सारी डिटेल्स यहाँ पर हमारे E Shram Card की वेबसाइट में वो यहाँ पर आपके सामने नजर आ रहा है। अब यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया कि ration card के लिए भी यहाँ पर जोड़ दिया गया है, जो कि अभी मैं बताने वाला हूँ। आप बस स्लाइड स्लाइड डाउन करते हुए नीचे आ जाना एंड यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलता है P D S, right. And यहाँ पर आप देख सकते हो इजीली कि यहाँ पर आप ration card को भी अप्लाई कर सकते हो। अब यहाँ पर मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि E Shram Card यानी कि आप इसमें एलिजिबिलिटी कौन-कौन है, कौन-कौन यहाँ अप्लाई कर सकता है। जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाँ पर इंडियन का सिटीजन होना पड़ेगा, आपको प्रॉपर्टी लाइन के अंदर आना पड़ेगा, राइट। एंड जो आपकी एज की क्राइटेरिया है वहाँ पर मेंशन किया गया है और आपकी फैमिली मेम्बर में जो भी मेम्बर्स हैं उन सारे को आप ऐड कर सकते हो। Then यहाँ पर आपके सामने जो भी क्राइटेरिया होती है, जैसे कि मैंने ration card वाली वीडियो में आपको सब कुछ डिटेल्स में बता रखा है, वो सारे आपको फुलफिल करना होगा। कोई परमानेंट जॉब अगर गवर्नमेंट जॉब है तो यहाँ पर आप नहीं कर सकते हो। और बेनिफिट में यहाँ पर आप देख सकते हो थर्टी फाइव के जी राइस आपको मिलेगा एंड गेहूँ जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो पंद्रह के जी यहाँ पर जो अनाज आपको मिलने वाला है मंथली बेसिस में, जो कि यहाँ पर मैं आपको हिंदी में करके दिखा दे रहा हूँ तो काफ़ी अच्छा यहाँ पर हो जाता है समझने में। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, अब हिंदी में मैंने कर दिया है। यहाँ पर आप देख सकते हो नागरिक आपको आ, मतलब भारत का होना पड़ेगा। Then आपके सामने जो भी क्राइटेरिया है वो तो मैंने आपको बता ही रखा है ration card वाली वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है कैसे बनाना है तो आप उस वीडियो को देख लेना। एंड यहाँ पर आप देख सकते हो अब ई श्रम की पोर्टल यानी कि ई श्रम में भी आप कर सकते हो। यहाँ पर जैसे कि मैं बता दे रहा हूँ, आप टाइप करना यहाँ पर N F S A ये एन एफ एस से होता क्या है, ये हमारी जो ration card की जो भी वेबसाइट होती है, यहाँ पर जो भी काम होता है वो यहीं पर होता है, जो कि यहाँ पर नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल है। इस पोर्टल में ही आप यहाँ पर ration card की सारी डिटेल्स चेक कर सकते हो एंड यहाँ पर आप इसे ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आपके सामने नजर आ रहा होगा ration card का ऑप्शन, जो कि यहाँ पर मैं आपको क्लिक करके दिखा देने वाला हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर अपने वेबसाइट में आ जाना, इसमें आने के लिए सिंपली आप बस एन एफ एस पी यहाँ पर टाइप करते हो, यहाँ पर आ जाता है। Then ration card का ऑप्शन आता है, दो ऑप्शन यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा, तो आपको यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन में ही क्लिक करना होगा, ration card details on state portal. देखो यहाँ पर अब होता क्या है, इसमें आप जैसे ही क्लिक करते हो आपके स्टेट में जितने भी जो भी ration card की जो काम होता है वो सारे स्टेट की यहाँ पर आपकी वेबसाइट ओपन हो जाने वाला ऑफिशियल, ठीक है। आप यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना कि आप कौन से स्टेट में रहते हो एंड यहाँ पर आप इस स्टेट से अप्लाई कर सकते हो अपने ration card को। जैसे कि यहाँ पर मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ, सपोज यहाँ पर मैं बिहार क्लिक कर रहा हूँ, आप यहाँ इस तरीके से आपको ओके करना है एंड यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का ओपन हो जाता है, ठीक है। अब इसकी जो स्टेट की यहाँ पर ऑफिशियल वेबसाइट है, इसमें आने के लिए आपको यहाँ पर कुछ चेंजेस करना पड़ता है। जैसे कि ऊपर जो इसकी वेबसाइट की एड्रेस आ रहा है, इसमें आपको बस सिंपली टैप कर देना होगा, ठीक है। कंप्यूटर में आप सेलेक्ट कर सकते हो एंड यहाँ मोबाइल में आपको जो पेंसिल का आइकॉन यहाँ पर दिखाई दे रहा है ना, इसमें आपको बस सिंपली क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको इसे कट करके जो गवर्नमेंट डॉट इन है वहीं तक आपको रखना है एंड डायरेक्ट आपको यहाँ पर सर्च कर देना है। अब देखो इससे होगा कि किसकी जो स्टेट की ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पर डायरेक्ट आपके सामने ओपन हो जा रहा है एंड यहाँ से अब आप इजीली अपने ration card को अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है अपने ration card apply करने के लिए, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो आरसी ऑनलाइन, मतलब कि ration card online यहाँ पर apply for online ration card का ऑप्शन आपको मिल जाता है। उसी प्रकार आप जिस भी स्टेट में रहते हो उस स्टेट को आपको यहाँ पर ओपन कर लेना है अपनी जो वेबसाइट होती है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको दिया गया है, जैसे यहाँ पर मैं झारखंड का भी क्लिक करके आपको दिखा दे रहा हूँ, आप देख पा रहे हो कुछ इस तरीके से आपको ईरोड वगैरह यहाँ पर आ सकता है मैसेज, इसलिए मैंने यहाँ पर बताया कि आपको डायरेक्ट इस तरीके से सेलेक्ट करना एंड यहाँ पर आपको बस गवर्नमेंट डॉट इन तक ही आपको रख देना होगा एंड यहाँ पर आप बस सर्च कर देना। तो उससे होगा ये कि आपकी जो स्टेट के ऑफिशियल वेबसाइट है यहाँ पर वो ईजिली ओपन हो जाने वाला है। अब जैसे ही ओपन हो जाता है आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट आपकी स्टेट की, एंड यहाँ पर आपको फाइंड करना है अपने ऑनलाइन सेवा एंड ऑनलाइन आवेदन में आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देना है। आपकी जो स्टेट की वेबसाइट होगी आपके सामने कुछ इस तरीके से ओपन होगा। सेम ही प्रोसेस होने वाला है। ration card मैनेजमेंट सिस्टम आप देख पा रहे हो यहाँ पर आ चुका है एंड यहाँ पर आप, आप इजीली देख सकते हो register to apply for ration card, जो कि आपको यहाँ पर इसमें क्लिक करना होगा क्योंकि आपको यहाँ पर अपना ration card को अप्लाई करना है। सो यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हो आपके सामने कुछ इस तरीके की डिटेल्स यहाँ पर मांगा जाएगा। जो परिवार के मुखिया यानी कि आपकी महिला जो परिवार में मुखिया है उसे यहाँ पर डालना होगा एंड उन्हीं के नाम से ही यहाँ पर आपका आधार नंबर भी चाहिए, ठीक है, आधार नेम वगैरह और आधार कार्ड का यहाँ पर डिटेल्स आपको चाहिए। तो आधार कार्ड आपका होना ज़रूरी है, देन अब तभी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो अपने Ration Card के लिए, जो कि यहाँ पर आप सारे डिटेल्स है इजीली आप यहाँ पर फिल कर सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हो जो भी स्टार मार्क है वो आपको मैंडेटरी है, वो आपको फिल करना ही होगा। एंड यहाँ पर आप आप देख सकते हो यहाँ पर मांगा गया है अपने आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए, जो कि यहाँ पर अपलोड आधार का ऑप्शन आ जाता है, ठीक है, आधार कार्ड का। एंड यहाँ पर आप चूज फाइल करके अपने आधार को अपलोड कर देना एंड उसके बाद रजिस्टर करके आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद आपको E Shram Card की जो नंबर है वो देना पड़ेगा, आप दे देना। अब यहाँ पर एक बात बता दो कि काफ़ी सारे स्टेट में अभी तक ऑनलाइन जो Ration Card की सेवा है वो नहीं दिया गया है, तो आप यहाँ पर घबराए नहीं। मैंने ऑफलाइन कैसे Ration Card बनाया जाता है सभी स्टेट में, उसके लिए मैंने प्रॉपर वीडियो बना रखा है कि आप ऑफलाइन Ration Card अपने कैसे बना सकते हो। नहीं पता है तो इस वीडियो को क्लिक करो एंड देख लो। बाकी अगर आपने E Shram Card अभी तक नहीं बनाया है तो आप ये वाले वीडियो क्लिक करके देख सकते हो। बाकी चैनल में नए हो तो Subscribe करके ही जाइएगा, क्योंकि इसी तरीके इंपॉर्टेंट और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस यहाँ पर आते रहता है। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपका कोई क्वेश्चन Queries हो तो comment करके जरूर पूछ सकते हो। तब तक के लिए गुड बाय।